हेई गाइज विल्कम बैक टू मैज शैनल तो गाइज रियल्मी एकसेंड रियल्मी 5 प्रो में रियल्मी युवाय का अपडेट लगबग दो दिनों पहली रोल आउट हो गया था बट अभी तक गाइज अपडेट रियल्मी एकसेंड 5 प्रो के सब यूजर को नहीं मिला और ही मेनू लिंक आया है तो यार मेनू लिंक क्यों नहीं आया अपडेट इतना धीरे क्यों रोल आउट हो रहा है इसके पीछे क्या रिजन है वह मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं मेरे ना में हुदे आप देख रहें यूम के टेक मेक्शोर चैनल को सब्सक लिवल में मिल जाता है और यही बेसिक अपडेट का मेनू Marx है आपको real me software update page पे मिलता है जो real me ui real me & 1957 equipment पे अभी भी नहीं मिलता है जो realme 5 pro पहले अपडेट दिया जाता है लगबग 5-10% उसके बाद जो है सभी उसको धीरे धीरे अपडेट ओलाओट किया जाता है कमपेरिजन में अगर Realme 3 Pro and Realme XT को देखे तो उन्हे Realme UI का अपडेट मिलने में लगबग 5-10 महने का टाइम लगा सभी उसको सेफटी में अपडेट ओलाओट करने के लिए सकसेसफुली अपडेट ओलाओट करने के लिए लगबग पूरा 5-10 महना लगा तो यार सिर्फ Realme UI की अपडेट रोलाओट होने में इतना जाधा टाइम क्यों लग रहा है और जो अधर अपडेट्स है वो तो बहुत जल्दी रोलाओट होरी है बट जो Realme UI की अपडेट है वो काफी ज़दा स्लो रोलाओट होरी है तो इसके बीचे रिजन क्या है और यह सभी कोश्चन्स रियल्मी के सीयो मादो सेट से आस्क मादो क्यों ने एपिसोड 15 में पूछे गए गाइस आप सभी लोग इस छोटी सी क्लिप वीडियो को सुन लो बिल्कुल छोटी सी वीडियो इसमें जो है मादो सेट और मादो सेट ने क्लियरली जवाब दिया ह अपडेट डिले होने के पीचे अपडेट रसलो होने के पीचे क्या रिजन है उन्होंने साफ साफ समझाने की कोशिच की है तो इस क्लिप को पहले सुन लो क्लिर आट डिल्हूराइ उन्होंने को बिल्यूर के समझाने का अचेर लंपर एल्तर इसमें पाया है। प्रिसे लिए जचे सुन वेग्राइश इस आप क्रिमाइश का बाहिए। The update timeline shared by us is the first wave of rollout and is then gradually rolled to all as for any big releases. All my friends who are in the world of IT industry totally relate to it as being a completely normal process. I can say each one of Realme 3 Pro and Realme XT user will get Realme UI update and I am sure you all gonna enjoy it. Also this arrangement will be done for other devices too which will get a Realme UI update soon. So don't worry guys Realme UI will be coming to the devices we have promised and even time lies for. The Realme UI update is we are doing a lot of safety so that any users don't have any problem and we need to keep a lot of attention to this operation. If something is wrong or something is wrong when we are doing a little bit, then there is a problem in the device and there is a break. And this operation is very much in safety. This is the same with ColorOS 62 Realme UI, plus Android 9 to Android 10. This is the same with both the two things we have to keep in mind. So it is not a problem. So one by one test all of us, we have to test all the realme UI update. Guys, this is the reason that the update is delayed and slowly rolling out. होने के पीछे एंड कुछ हद तक मैं इससे एग्री भी हूँ यहां पे आपका डिवाइस जो है कालरोइस सिक्स टू रियल मी युवाई पे शिप्ट हो रहा है प्लस आपको एंडरोड 10 का भी अपडेट मिल रहा है तो काफी ज़ादर इकसी मामल है इसलिए जो है अपडेट धीरे धीरे रोल आउट हो रहा है तो यार अपडेट स्लो रोल आउट होने की पीछे काफी क्लीन रिजन मैंने आपको बताया है और ऐसा नहीं कि रियल मी एकसेंट 5 प्रो के लिए सेम यह कंडिशन है जो भी डिवाइस में रियल मी युवाई का अपडेट रोल आउट किय जाएगा कुछ बातों को ध्यान में रखके जो है टाइम लग जाता है यह बात आप लोग समझ चुके होगे मुझे यकीन है आप लोग काफी अच्छे से समझ चुके हैं आप इसके साथ को अप्रेट भी करोगे थोड़ा सा और वेट करो पेशन्स रखो अपडेट जो है धी बाइ-बाइ